Hi Twelthees, welcome to easy way commerce classes. मैं हूं तबिता और गाइस आज के इस वीडियो में हम aggregate demand and related concept chapter में से टेबल पढ़ने वाले हैं। इससे पहले वाली वीडियो में हमने इसके फॉर्मूलेज देखे थे, यानी कि इस चैप्टर में टोटल कितने फॉर्मूलेज हैं वो हमने देख लिए थे, उन्हें समझ लिया था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो प्लीज़ सबसे पहले उसे भी देखना। आज के इस वीडियो में गाइस हम लोग टेबल को किस तरीके से फिल करते हैं उसे सीखेंगे। फॉर्मूला बेस्ड है ये भी, इसमें फॉर्मूले ही लगेंगे तो उसे आज हम सीखेंगे। आपको क्वेश्चन में क्या गिवन होगा क्या नहीं गिवन होगा, तो क्वेश्चन में आपको इनकम गिवन होगी, उसके साथ या तो आपको सेविंग हो सकती है गिवन हो या फिर कंजम्पशन गिवन होगा, यानी कि सेविंग या कंजम्पशन में से कोई एक चीज़ गिवन होगी। यहाँ पे हमें इनकम के साथ सेविंग गिवन है, ठीक है। अब हमें बोला क्या है निकालने को, हमें बोला APC, APS, MPC, MPS निकालो। आपको क्वेश्चन में कुछ कुछ भी दे सकते हैं, यानी कि इन चार में से कुछ भी चीज़ें आ सकती हैं या चारों की चारों आ सकती है। अब देखो APC, APS सबको इसके फुल फॉर्म पता है। APC, APS की average propensity to consume, to save and MPS and MPS की मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम और सेव होती है, ठीक है। अब देखो क्योंकि हमें कंजम्पशन से रिलेटेड भी निकालना है और सेविंग से, तो हमें कंजम्पशन सबसे पहले निकालनी होगी। तो कंजम्पशन निकालना तो आपको पता है बहुत इजी है। कैसे? हमें पता है किसी देश की इनकम कहाँ खर्च करी जाती है, कंजम्पशन और सेविंग में, यानी कि या तो हम कंज्यूम करते हैं या फिर सेव करते हैं। तो यानी कि हमें ये चीज़ मालूम है कि Y is equals to C plus S होता है। तो अगर हमें यहाँ पर सेविंग गिवन है तो हम Y माइनस सी करके, Y माइनस S करके C निकाल सकते हैं आराम से, यानी कि S को अगर यहाँ पे ले जाएंगे तो वो माइनस हो जाएगा, तो कंजम्पशन निकल आएगी। अभी करना क्या है, 50 में से अगर 10 रुपीज़ की सेविंग है तो 50 माइनस टेन फोर्टी की कंजम्पशन है, 100 माइनस फोर्टी सिक्सटी, 150 माइनस सेवेंटी फाइव सेवेंटी फाइव, 200 माइनस वन ट्वेंटी एटी। तो यानी कि किस अ, अगर हमें कंजम्पशन गिवन हो तो सेविंग हम बहुत ईजीली निकाल सकते हैं। क्या करना है, इनकम में से माइनस करना है, और सेविंग गिवन हो तो कंजम्पशन कुछ भी निकाल सकते हैं, राइट। अब हमें इन्होंने बोला APC और APS निकालना, तो आपको पता है APC और APS का फॉर्मूला क्या होता है। APC का फॉर्मूला क्या होता है, average of consumption with respect to income. तो आपको क्या करना है, C को डिवाइड करना है Y से। अब C डिवाइडेड बाय Y, तो यहाँ पर यानी कि आपकी थर्ड फोर्थ की कैलकुलेशन काम आने वाली है, दैट इज डिवाइड, ठीक है। अब आपको ये चीज़ बता दूं कि किसी का भी आंसर 1 से ज़्यादा नहीं आ सकता। अगर आपका आंसर 1 से ज़्यादा आ रहा है इट मीन्स आप गलत कर रहे हो कैलकुलेशन। अभी जैसे हम लोग करके देखते हैं गाइस, 40 divided by 50, तो इसका आंसर आएगा 0.8। 60 divided by 100, answer is 0.6। 75 divided by 150, तो आंसर आएगा आपका 0.5। सेम वे में आपका 80 डिवाइडेड बाय 200, सो 80 डिवाइडेड बाय 200 0.4, तो आंसर आ गया आपका APC 0.8, 0.6, 0.5, 0.4 आ गया है और किसी का भी आंसर 1 से ज़्यादा नहीं आया है। अब APS निकालना है, ठीक है। अब APS कैसे निकालेंगे? इसको डिवाइडेड बाय इनकम कर सकते हैं, यानी कि 10 डिवाइडेड बाय 50 आपका कितना आएगा 0.2, या फिर आप फॉर्मूले का भी इस्तेमाल कर सकते हो जो कि बहुत इजी सा है, जिसमें हमें क्या सिखाया जाता है कि APC प्लस APS किसके बराबर होते हैं, 1 के। तो अगर मेरा APC 0.8 है तो मैं APS कैसे निकाल सकती हूँ, 1 में से माइनस करके। तो मुझे डिवाइड करने की यहाँ पर ज़रूरत नहीं है। 1 माइनस 0.6 0.4, 1 माइनस 0.5 0.5, 1 माइनस 0.4 0.6। तो APC और APS आ गया। देख रहे हो आंसर कोई भी 1 से ज़्यादा नहीं आना चाहिए। इसके बाद MPC और MPS निकालना है, उसमें भी हम सेम कंसेप्ट यूज़ कर सकते हैं क्योंकि हमें पता है MPC प्लस MPS का समेशन 1 के बराबर होता है। तो सबसे पहले MPC का फॉर्मूला होता क्या है, what is MPC? MPC होता है guys change in consumption, change in consumption with respect to change in income. तो चेंज इन कंजम्पशन यानी कि हमें चेंज निकालना है, तो इसके लिए बेटर रहेगा कि आप डेल्टा सी और डेल्टा एस का कॉलम बना लो, या सिर्फ डेल्टा सी का भी बनाओगे तो भी चलेगा। अब डेल्टा सी क्या होगा, चेंज। देखो स्टार्टिंग में कोई चेंज नहीं है, 40 से 60 हो गया तो यानी कि 20 का चेंज है, ठीक है। यहाँ पे 15 का चेंज है, यहाँ पर आपका 5 का चेंज है। यहाँ पे आप क्या कैलकुलेट कर रहे हो, चेंज, राइट। ऐसे ही अगर आप डेल्टा एस निकालना चाहते हो, यहाँ पर 30 का चेंज है, 40 में से 10 गए, 75 में से 40 गए तो 35, और आ, ये कितना आएगा 55, राइट। तो हम लोगों ने क्या किया है, चेंज निकाला है, चेंज निकाल लिया। अब आपको पता है क्या फॉर्मूला होता है, delta C upon delta Y. Delta Y में देखो सिर्फ 50-50 का चेंज है, इनकम 50 से 100, 150, 200 हुई है, तो यानी कि हर एक चीज़ को आपको किससे डिवाइड करना है, 50 से। ये दो ऊपर के क्या रहेंगे, ब्लैंक रहेंगे। तो 20 डिवाइडेड बाय 50 कितना आ गया, 0.4। Then 15 divided by 50 0.3, अब फाइव डिवाइडेड बाय फिफ्टी तो ये आ जाएगा आपका ज़ीरो पॉइंट वन और MPS कैसे निकालोगे? वन में से इसे माइनस कर दो zero point six zero point seven and zero point nine तो इस तरीके से आप इसे बहुत इजीली और कम समय में सॉल्व कर सकते हो। आपको सिर्फ कोई एक चीज़ कैलकुलेट करनी है और वन माइनस करके आप दूसरी चीज़ निकाल सकते हो। फॉर्मूले आपको पता होने चाहिए और फॉर्मूले कुछ है ही नहीं, बहुत ईजी से है, डिवाइड करना है, जो कि हम थर्ड या फोर्थ क्लास में सीख चुके हैं, राइट। तो इस तरीके से गाइज आप इन टेबल्स को सॉल्व कर सकते हो। और किसी भी टेबल में अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप मेरे साथ इंस्टाग्राम पर उसकी पिक शेयर कर सकते हो या फिर टेलीग्राम पर आप उसकी पिक शेयर कर सकते हो। कोई भी क्वेश्चन, ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन ट्राई करो, कहीं पर भी कहीं पर भी कहीं भी अटकते हो तो आप मेरे से पूछ सकते हो, ठीक है। और अगर आपने अभी तक मेरी वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट नहीं किया है गाइज और चीज़ें आपको अच्छी लगी है तो please like share and comment कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए for new more videos. Thank you.